Hello friends, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपके और अपने YouTube channel Study with mk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अपन बात करेंगे rajasthanpolice 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि है भाग ब से संबंधित। दोस्तों, अपनी सीरीज चल रही थी, उसका आज सातवां पार्ट है। छह पार्ट पीछे मैंने करवा दिए हैं, आप उनको देख लेना। और दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही important है और 100% आने के पूरे पूरे चांस है, तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन है, उसको दबाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में घंटी का बटन है उसको दबा लीजिए, ताकि जैसे ही नई वीडियो डालूँ उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। एक नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, आज क्रमांक नहीं है तो आप, मैं बोल दूंगा, आप सुन लेना। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान, योग्य व्यक्ति था? चार ऑप्शन आपके सामने, आंसर आपको बताना है। ए ऑप्शन है Alauddin Khilji, B Mohammad bin Tughlaq, C Balban या डी फिरोज शाह तुगलक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान और योग्य था, तो कौन सा शासक था दोस्तों? तो इसका हो जाएगा यहाँ पर बी यानी Mohammad bin Tughlaq, right answer. Second question है दोस्तों, दो नंबर, शाहजहां के मकबरे का क्या नाम था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। ये एग्जाम में पूछने के पूरे पूरे चांस है इस क्वेश्चन के। शाहजहां, जो शाहजहां थे उनके मकबरे का क्या नाम था? तो चार ऑप्शन आपके सामने, ताजमहल, रंगमहल, शानशाही महल या शीश महल। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका हो जाएगा दोस्तों ताजमहल, जो कि आगरा उत्तर प्रदेश के अंदर स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, पानीपत के तृतीय युद्ध में कौन विजयी रहे? आपको बताना दोस्तों, पानीपत का जो तीसरा युद्ध था उसमें कौन विजयी रहे थे? तो ऑप्शन है मुगल, बी नंबर ऑप्शन है अफगान, सी मराठे या डी सिख। तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर? तो इसका हो जाएगा दोस्तों अफगान। अफगान इसके अंदर विजयी रहे थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत पर ब्रिटिश क्राउन का शासन कब से प्रारंभ हुआ था? कब से प्रारंभ हुआ था दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी कमेंट कीजिए। छः पाँच नंबर क्वेश्चन है, पाँच नंबर का आंसर आपको बताना है।
तो क्या हो जाएगा दोस्तों? C option is right answer, अट्ठारह सौ अट्ठावन ईस्वी से। अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर पठार की उच्चतम चोटी कौन सी है दोस्तों? छोटा नागपुर उच्चतम पठार की चोटी कौन सी है? छह नंबर क्वेश्चन है, छह नंबर। पारसनाथ, धूपगढ़, मैकाल या महेंद्रगिरी। तो इसका हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर ए, यानी पारसनाथ छोटा नागपुर जो पठार है उसकी सबसे ऊंची चोटी। और महेंद्रगिरी है दोस्तों, ये अपने पूर्वी घाट में स्थित है, इसकी ऊंचाई 1501 मीटर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम निम्न में से किस राज्य में है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, मासिनराम आपको यहाँ पर बताना है। तो क्या होगा इसका आंसर दोस्तों? इसका हो जाएगा मेघालय। मेघालय के अंदर है मासिनराम, जिसमें सबसे ज़्यादा वर्षा होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, लेटराइट मिट्टी से निम्नलिखित में से कौन सी फसल संबंधित है? लेटराइट मिट्टी है, उसमें कौन सी फसल सबसे ज़्यादा होती है दोस्तों? आपको बताना आंसर। तो क्या हो जाएगा आंसर इसका? तो इसका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बागानी फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महानदी पर हीराकुंड परियोजना किस प्रदेश में बनाई गई थी? जो महानदी है दोस्तों, उस पर हीराकुंड एक बांध है और परियोजना भी आप उसको कह सकते हो। वो कौन से स्टेट के अंदर बनाई गई है, उस राज्य का आपको यहाँ पर नाम बताना है दोस्तों। तो क्या हो जाएगा उसका नाम? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ओडिशा। ओडिशा के अंदर है महानदी पर हीराकुंड बांध भी स्थित है और ये परियोजना भी उसी राज्य में है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, महासागरीय वन वर्षा वन की उपमा किसे दी जाती है? जो महासागरीय वर्षा वन है उसकी उपमा किसे दी जाती है? प्रवाल भित्तियों को या अत्यधिक वर्षा को, महासागरीय कटकों को या महासागरीय खनिजों को? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर ए, यानी प्रवाल भित्तियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन और रात जिस कारण से होते हैं वह है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, स्टार मार्क लगा रहा हूँ, आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना। दिन और रात जिस कारण से होते हैं वह है, क्या है दोस्तों? जल्दी कमेंट करके आंसर बताइए। तो क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर? भू परिभ्रमण। भू परिभ्रमण इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है? कौन नहीं है मंत्रिमंडल का सदस्य? आपको आंसर यहाँ पर बताना है। तो चार ऑप्शन आपके सामने, गृह मंत्री, विदेश मंत्री, महान्यायवादी या रेल मंत्री।
तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल। अभी कौन है वर्तमान में? के के वेणुगोपालन। याद रख लेना दोस्तों, करंट अफेयर से संबंधित भी ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? जो यूपीएससी है दोस्तों, जिसमें आईएएस की भर्ती करवाई जाती है, UP SC union public service commission. तो इसका जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति कौन करता है? आपको यहाँ पर इसका आंसर बताना है दोस्तों। कौन करता है इसकी नियुक्ति? उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश या राष्ट्रपति। चार ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? इसका हो जाएगा दोस्तों राष्ट्रपति, जो अपने प्रेसिडेंट है भारत के, वो इसकी अध्यक्ष है, उसका नियुक्ति करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा सदस्य होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता आवश्यक है? विधानसभा का जो सदस्य होने के लिए एमएलए यानी एमएलए बनने के लिए दोस्तों आप एक तरह से कह सकते हो, एमएलए के लिए क्या क्या योग्यता होना जरूरी है दोस्तों। 25 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राज्य मतदाता सूची में नाम हो, भारत का नागरिक हो। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों? जल्दी कमेंट करके आप अपना आंसर बताइए दोस्तों। क्या हो जाएगा दोस्तों इस पर? तो इसका हो जाएगा यहाँ पर उपरोक्त सभी, यानी ये सभी शर्तें उसके पास होना कंपलसरी है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का भाग दो किससे संबंधित है? जो अपना संविधान है उसका भाग दो किससे संबंधित है दोस्तों? आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। भाग दो नागरिकता से, मौलिक अधिकारों से, या राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से, या मौलिक कर्तव्यों से। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर सिटीजनशिप यानी नागरिकता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय नारा क्या है? क्या नारा है दोस्तों भारत का राष्ट्रीय नारा? जल्दी आंसर कीजिए दोस्तों। भारत का राष्ट्रीय नारा क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर श्रमेव जयते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? किससे संबंधित है दोस्तों? बहुत ईजी क्वेश्चन है, सबको आ जाएगा लगभग। तो शहनाई वादक थे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगन्नाथ की रथ यात्रा के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध है? आंसर आपको बताना है, जगन्नाथ की जो रथ यात्रा है उससे संबंधित कौन सा नगर प्रसिद्ध है दोस्तों? तो जो पुरी है दोस्तों उड़ीसा में, वो प्रसिद्ध है जगन्नाथ की रथ यात्रा से दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ध्रुव पूर्णिमा तथा कामिनी क्या है? ध्रुव अलग अलग है तीनों वर्ड, पूर्णिमा तथा कामिनी क्या है दोस्तों? ये राकेट इंजन है या तारे, परमाणु अनुसंधान रिएक्टर, तेल शोधन शालाएं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका हो जाएगा दोस्तों परमाणु अनुसंधान रिएक्टर है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्चेंट ऑफ वेनिस किसकी कृति है दोस्तों? दोस्तों आपको पता है रोज एक बुक्स आती है इसके अंदर और उसका नाम आपको याद रट लेना चाहिए दोस्तों, क्योंकि बुक से संबंधित भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका हो जाएगा Julius Caesar, Merchant of Venice Julius Caesar की कृति है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरीचिका का कारण क्या है? जो मरीचिका बनती है दोस्तों, मरीचिका का अर्थ भी मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। जब अपन रोड पे या किसी रेगिस्तान के अंदर अपन चलते हैं तो वहाँ पर अपने को कुछ चमकती हुई चीज़ें दिखाई देती है दूर से, और उसमें रंग बिरंगे रंग अपने को दिखते हैं, तो वो एक तरह की मरीचिका बोला जाता है उसको। रेगिस्तान के अंदर या रोड पे अपने को कभी-कभी पानी दिखाई देता है दोस्तों, अपन रोड पे चलते हैं तो, तो उससे मरीचिका बोला जाता है। तो इसका क्या कारण है, किस कारण से वो होती है दोस्तों, इसका आंसर आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर? वायु की परतों द्वारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल रिफ्लेक्शन, टोटल रिफ्लेक्शन के कारण ये होती है दोस्तों। ये अपना एक भ्रम होता है दोस्तों, वास्तविकता इसमें नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किससे आप स्वतंत्रता और स्वाधीनता में बाधक मानते हैं? किसे मानते हैं दोस्तों? स्वतंत्रता और स्वाधीनता के, स्वाधीनता में जो बाधक है वो कौन है? विकेंद्रीकरण, केंद्रीकरण, राष्ट्रीयकरण या निजीकरण। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो केंद्रीयकरण, केंद्रीकरण इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि हरिसेन किस राजा के दरबार में था? स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त या कुमारगुप्त? बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों और लगभग इसका आंसर सभी स्टूडेंट दे पाएंगे। तो इसका हो जाएगा दोस्तों समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को सौ युद्धों का विजेता भी कहा जाता था दोस्तों। सौ युद्धों का विजेता और भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को ही कहा जाता था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा चिकित्सा निम्नलिखित में से, निम्नलिखित से संबंधित है। किससे संबंधित है जो जरा चिकित्सा है दोस्तों? बुढ़ापा आने से, जरा प्रक्रिया से या अस्थियों के सख्त होने से या इन सभी से। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर सभी से, सभी से संबंधित है, बुढ़ापा आने से, अस्थियों के सख्त होने से या जरा प्रक्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है दोस्तों सोलर कुकर में? आपको बताना आंसर, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल, उत्तल, बेलनाकार या समतल। तो इसका हो जाएगा यहाँ पर अवतल। अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है सोलर, अ, जो कुकर होता है उसमें दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोना, चांदी, तांबा और लोहे में सबसे अधिक तन्य कौन है? ये क्वेश्चन दोस्तों लगभग दस बार से ज़्यादा पूछा जा सकता है। अभी रेलवे ग्रुप डी के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था, पीछे जो एग्जाम थे दोस्तों उसमें भी पूछा गया था। तो आपको बताना सोना, चांदी, तांबा और लोहे में सबसे अधिक तन्य, तन्य का मतलब होता है जिसका तार अपन बना सकते हैं दोस्तों, तार बना के उसको खींचा जा सकता है तो उसे तन्य बोलते हैं दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी यानी सोना। सोने का तार लगभग दोस्तों एक से डेढ़ किलोमीटर तक अपन बना सकते हैं इसका तार।
एक ग्राम सोने से इतनी इसका ये इतना तन्य होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो सभी बता देंगे इसका आंसर, बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, लगभग सभी इसका आंसर बता देंगे यहाँ पर। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आठवीं जो अनुसूची है उसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख है दोस्तों, अपने बाईस भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवित्र तीर्थ स्थल अमरनाथ स्थित है। अमरनाथ कहाँ है दोस्तों? अमरनाथ में भगवान शिव का मंदिर है और अमरनाथ की गुफा में स्थित है। तो आपको बताना उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या जम्मू और कश्मीर में। तो दोस्तों सभी इसका आंसर देंगे ऐसी उम्मीद करता हूँ, क्योंकि दोस्तों इजी क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, यानी जम्मू और कश्मीर के अंदर अमरनाथ की गुफा है और उसमें भगवान शिवलिंग का शिवलिंग बनता है दोस्तों बर्फ से, आपको पता होगा। लास्ट क्वेश्चन है, कोनेरू हम्पी एवं मीनाक्षी डी, हरिका तथा द्रोणी कार काउली किस खेल से संबंधित है? थोड़े से नाम ऐसे ही हैं दोस्तों अटपटे, तो ये खेल है, मतलब कौन से खेल से इनका संबंध है दोस्तों आपको यहाँ पर बताना है। क्रिकेट से, टेनिस से, शतरंज से या बैडमिंटन से। ये आरपीएफ में भी पूछे गए थे ऐसे प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों कि इस खिलाड़ी का किससे संबंधित है, तो आपको ये भी नोट कर लेना चाहिए दोस्तों। तो इसका हो जाएगा यहाँ पर जो शतरंज खेल है दोस्तों उससे ये सभी खिलाड़ी यहाँ पर संबंधित है दोस्तों। तो दोस्तों आज की क्लास में अपने क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और कल आठवीं क्लास रहेगी दोस्तों अपनी, और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है दोस्तों। अपने पीछे क्लासें हो चुकी अच्छा है तो आप उनको भी पढ़ लेना और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों। और प्लीज़ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन है उसको दबाकर आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और पास में घंटी का बटन है उसको दबा लीजिए। तो दोस्तों आज को वीडियो ये कैसा लगा आपको? अगर वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे कल नेक्स्ट एक और नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।